आज मैं आप लोगों को सिखाता हूँ वाटर का इलेक्ट्रोलाइसिस करने के लिए। वाटर का इलेक्ट्रोलाइसिस करने के लिए हमें एक नॉर्मल पानी की ज़रूरत पड़ेगा। ले लिया हूँ मैं एक ग्लास में, उसमें सिंपल खाने वाला जो सॉल्ट होता है नमक, उसमें कुछ अमाउंट में नमक ऐड कर लेते हैं। जैसे ही पानी में नमक ऐड किए हों उसको अच्छी तरह से डिजॉल्व करवा दे। हमने अच्छी तरह से NaCl को पानी में डिजॉल्व करवा दिया। अब इलेक्ट्रोलाइसिस करवाने के लिए इसमें करंट का फ्लो करवाना पड़ेगा, जिसके लिए हम एक बैटरी लिए हैं और इस तरह से दो पेंसिल को हम ऐड करेंगे। ठीक है, अब दोनों पेंसिल को जो ये सिस्टम है इसको हम इस तरह से डाल रहे हैं। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, करंट फ्लो करने के लिए बैटरी को कनेक्ट कर देंगे ऊपर पेंसिल के ऊपर। अब पेंसिल का जो ब्लू पेंसिल है उसको हम पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ रहे हैं और जो पिंक पेंसिल है उसको हम निगेटिव टर्मिनल से जोड़ रहे हैं। चूँकि हाइड्रोजन पे प्लस चार्ज होगा इलेक्ट्रोलाइसिस करने के दौरान वाटर में, वो आपका लिबरेट होगा, हाइड्रोजन्स लिबरेट होगा आपका कैथोड पे। कैथोड का मतलब क्या है कि जो निगेटिव टर्मिनल से जिस पेंसिल को हम जोड़े हैं वो कैथोड कहलाएगा। बैटरी का निगेटिव टर्मिनल से जिस पेंसिल को जोड़ेंगे वो कैथोड कहलाएगा। अब पॉजिटिव टर्मिनल से जिसको जोड़ते हैं वो एनोड कहलाता है। तो यहाँ पे निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है पिंक पेंसिल, तो पिंक क्या हो जाएगा मेरा, कैथोड हो जाएगा, और कैथोड पे ही हाइड्रोजन गैस क्या होगा, लिबरेट होगा। तो देखो अब देख सकते हो कि यहाँ से हाइड्रोजन गैस बाहर आ रहा। पिंक पेंसिल पे कौन सा गैस आ रहा, हाइड्रोजन गैस। चलो कम।